chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको खुशी की बात ये बताने वाला हूं कि इस बार एमसीसी द्वारा एमबीबीएस की ओपन सीट के लिए 7777 सीटों पर एडमिशन दिया जाएगा। ये एमसीसी ने फर्स्ट राउंड के लिए सीटें अनाउंस की हैं। अभी सेकंड राउंड में सीटें और भी इंक्रीज होंगी क्योंकि कुछ कॉलेज ऐसी हैं जिनको परमिशन तो मिल गई है लेकिन ऑल इंडिया में अभी तक उनकी सीटें ऐड नहीं हुई हैं। जैसे राजस्थान सीकर की कॉलेज को 15 अक्टूबर को परमिशन मिल गई थी, मगर अभी तक उसकी 15% ऑल इंडिया कोटा सीट ऐड हुई नहीं है। ऐसी और भी कॉलेजें हैं तो सेकंड राउंड में ये सीटें और भी ऐड होंगी। 2019 का कंपैरिजन करें तो 2019 में फर्स्ट राउंड में 5000 से कम सीटों पर एडमिशन हुआ था। हालांकि सेकंड राउंड में ये सीटें 5175 तक इंक्रीज हो गई थी। तो इस बार टोटल सीटें हम अगर देखते हैं तो एम्स व जिपमर को मिलाकर एमबीबीएस की ओपन सीट के लिए 7777 सीटों पर एडमिशन होगा, यानी कि तकरीबन 2700 सीटों का इस बार इजाफा होगा। इसमें हम अलग-अलग देखें तो इसमें राउंड वन के लिए एमबीबीएस के लिए ऑल इंडिया कोटा की 5528 27 सीट्स हैं, एम्स की 1899 सीट्स हैं, जिपमर की इसमें 179 सीट्स हैं। मैं आपको यहां बता दूं कि जिपमर की टोटल सीट 249 सीट्स हैं, इसमें इंटरनल कोटा के लिए 64 सीट्स हैं और 6 सीट एनआरआई के लिए हैं, तो टोटल इसमें 249 सीट हैं, लेकिन ओपन के लिए इसमें 179 सीट्स हैं। बीएचयू के लिए टोटल ओपन 100 सीट्स हैं और एएमयू के लिए टोटल 72 सीट्स ओपन के लिए हैं। मैं आपको यहाँ बता दूं कि एएमयू में टोटल एमबीबीएस की 150 सीट्स हैं, उसमें 73 इंटरनल कोटा की सीट हैं जिन्होंने एएमयू से टेंथ इलेवन ट्वेल्थ कर रखा है उनके लिए हैं, और 5 सीट्स इसमें एनआरआई की हैं। ओपन 72 सीट्स हैं इसमें, तो ये टोटल 150 सीट्स हैं ओपन के लिए एमबीबीएस की। तो टोटल इनका लगाएं ओपन सीट के लिए तो 7777 सीट्स होंगी। इसमें ये सारी ओपन हैं, यानी कि इस पर सभी कैंडिडेट एडमिशन ले सकते हैं ऑल इंडिया का, कोई इसमें डोमिसाइल का नहीं है, ये सारी सीटें डोमिसाइल फ्री हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं बीडीएस के राउंड वन की। तो बीडीएस में टोटल ऑल इंडिया कोटा की 405 सीट्स हैं, बीएचयू की 63 सीट्स हैं, इसके बाद में एएमयू की 17 सीट्स हैं। एएमयू के लिए मैं आपको बता दूं कि इसमें टोटल बीडीएस की 40 सीट्स हैं, इसमें इंटरनल कोटा के लिए 18 सीट्स हैं, एनआरआई के लिए 5 सीट्स हैं और ओपन के लिए 17 सीट्स हैं। इस प्रकार से टोटल 485 सीट्स इस बार बीडीएस के लिए ओपन सीट्स हैं। पिछली बार का जब इसमें हम कंपैरिजन करें 2019 का, तो पिछली बार 419 सीट्स थी, यानी कि इसमें इस साल 66 बीडीएस की सीटों का इजाफा हुआ है इस बार। तो दोस्तों इतनी सारी सीटों की बढ़ोतरी से ऑल इंडिया कोटा की कट ऑफ तो इफेक्ट होगी ही, साथ में स्टेट की कट ऑफ में भी काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि स्टेट में भी काफ़ी सीटों की बढ़ोतरी हुई है, जिससे ही ऑल इंडिया कोटा की 15% सीटें बढ़ी हैं। अभी जो चॉइस फिलिंग चल रहा है, चॉइस फिल आपने बिल्कुल ध्यान से भरना है। अगर आपको चॉइस फिलिंग में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमारी बुक की हेल्प ले सकते हैं। मैंने ऑल इंडिया का 2020 का अपडेट वर्जन डाल दिया है बुक में, उसमें जो आप कौन-कौन सी चॉइस फिल करेंगे उसकी लिस्ट मैंने लास्ट पेज पर दे रखी है। ऑल इंडिया कोटा के लास्ट पेज पर आप चॉइस फिल की सहायता ले सकते हैं, वहां से आप चॉइस फिल देख के आप भर सकते हैं। उसमें कौन से कैंडिडेट को क्या चॉइस भरनी है, कौन सी कॉलेज की क्या फीस है, उसमें ये भी दिखा रखा है मैंने। प्रीवियस ईयर में क्या कट ऑफ रही थी, उसके बाद में जो चॉइस फिल के लिए कॉलेजें सेलेक्ट की हैं, जो लिस्ट तैयार की है वो सारे इंफ्रास्ट्रक्चर, टीचिंग फैसिलिटी, फैकल्टी के अनुसार तैयार की गई है, तो आप उसकी सहायता ले सकते हैं। स्टेट कोटा की बुक भी अवेलेबल है, ओपन और सेंट्रल पूल कोटा की बुक भी अवेलेबल है, तो वो आपको काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से उसको डाउनलोड कर लें, या फिर हमारी website W W W dot chopra education dot com से भी आप इसको डाउनलोड करके हेल्प ले सकते हैं उस बुक की। तो ये जानकारी थी सीटों के बारे में। इससे कट ऑफ पर काफ़ी फर्क पड़ेगा, कट ऑफ कम जाने की संभावना है। तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।